एक निर्गुन है जिसमें कि कहानी तो बहुत सांसारिक है लेकिन ये जोड़ा गया है प्रमात्मा से हम बोलगता है कि मेरी नानी वगर गाती हो एक्चुली हमारे शरीर के अंदर ही हमारे अंतरमन में संपूर्ण ब्रम्भान ब्यापते है लेकिन हम उस छण को कभी जी नहीं पाते हैं तो ये इन सब बातों का जिक्र है खीड़की कटा के गई ले अंगना में मोरे रामा खीड़की कटा के गई ले कब होना जखनी हमा मुडिया लागाई हो कब होना जखनी हमा कब होना जखनी हमा मुडिया लागाई हो कवाना जखनी हो राओर रामा कवाना जखनी हो अंगना में मोरे रामा कोठा उठा के गई ले कब होना जखनी हमा गुडवा पढ़ाई कवाना जखनी हो राओर रामा कवाना जखनी हो अंगना में मोरे रामा कुईया खोदा के गई ले कब होना भरनी पानी यहां पे बहुत ही बैग्यानिक धंग से बताया गया कुईया मतलब हमारा अंतर्मन और स्वास जो है वो डोरी के समान है उस डोरी से हम कभी भी अपने अंतर से खीच के पानी नहीं लाएं अगर हम आख बन करके स्वास के माध्यम से अपने अंतर्मर में जुड़े फिर उपर आए तो उस ध्यान साधना की बात कही गई है कितना वो पल अच्छा होगा जब हमारी नानी और उस समय के जमाने के लोग सुबह चार बजे उठकी ये भजन गाते होंगे और कितना इसमें रहा से छुपा हुआ है अंग नामे मोरे राम कुई आखो दाके गई ले कब हुना भरनी पानी डोरिया लागाई हो कवन गुण समधी हो राउर राम कवन गुण समधी हो राउर राम कवन गुण समधी हो देखिए हम लोग कितने भागशाली हैं स्वस्ति जी हम कोई खास आपकी प्रसंसा नहीं कर रहे हैं लेकिन रियल जानिए हमारे पीताइज भी बड़े अच्छे विद्वान तो थे ही गाते भी बढ़ियां थे लेकिं यही सब धून गाते थे वो बाते याद आ रहे हैं आज इसके पहले भी आपने जो गाया था हम कहा क्या बात है आप तो एकदम थपश्विनी हैं जो आप इतना संगरह करके गाती हैं एक बार स्वस्ति जी के लिए आप लोग करो भाई पुरानी पुरानी चीजें मिलेंगे नहीं यह सब भगवान की बड़ी अस्यम क्रिपा है सरसुति क्रिपातिन के उपर है